किसानों, नौजवानों, मजलूमों, दवे, कुछने, सोंसित, फेडे, लोगों की, एक मजूद आवाज के तौर पर, हम सब के नेता अगणी अख्रीस यादर जी को, विधान सवा में बैठना जरूरी पड़ा, और पूरे उत्तर प्रदेश के लोगी भावना थी, कि विधान सवा में रहके, योगी सरकार के अन्या एक चार से, उत्तर प्रदेश क जनता को बचाने के लिए आप यहां बैठें, यह जन भावना थी, जिसके कारण उनको, उत्तर प्रदेश की विधान सवा के, सदस्च और नेता प्रतुपच्च के तौर पर रहते हुए, आज वड़ सरसदी 6 से, इस्तिफा देना पड़ गया, और जब इस्तिफा दिया, तो मैं समस्ता हूँ, यहां के सभी साथियों, और साइद लोगों को विश्वास हो नहो, यहां के साथियों ने फैसला ले लिया, लड़ी राश्चित दजी ने फैसला ले लिया, और मुझे सुचना उसके बात दी गई, कि अब जाके आपको चुनाओ, लड़ना है, मुझ